उस समय क्या विचारधारा थी नहीं थी आज कहां जो विचारधारा बताई जा रही उसका कोई connection उस समय की विचारधारा से है या नहीं है ये मेरा पहला सवाल है कि क्या आपकी विचारधारा को लेकर अब इस पश्टता आ गई है अन्मूट कर लिए मुकेश लिए आमाधी पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो अपने जन्म के समयसे ही विचारधारा सुन्य पार्टी है इसलिए ये कहना कि अचानक आमाधी पार्टी को इस बात कर ध्याना है पाटी के साथ पाटी के कोई विचारधाघारा नहीं है। लिहाज़ा विचारधारा को हमको सपस्ट करना चाहिए। ये बात तोड़ा भरम को और बढ़ा देती है। देखें, विचारधारा के तीन बड़े महत्पूर्ण अवय glare होते हैं। elements होते हैं, पहला हर विचारधारा का एक यूटोपिया होता है, उसके बाद उसमें विचारों की एक शंखला होती है, और तीसरा उसके साथ एक बड़ा संगठन होता है, आमादी पार्टी से पूछा जाए कि आपका यूटोपिया क्या है, तो शायद उनको बताने में दिक्क होगी, अगर उनसे पूछा जाए कि आपके विचारों के शंखला क्या है, तो भी बचाने बताने में दिक्कत होगी, संगठन में तो आमादी पार्टी को यकीन ही नहीं है, अगर आप किसी सीपियम से पूछेंगे, तो सीपियम धढले साब को बताएगा कि वो एक क्लास्ल पार्टी से बात करेंगे, तो वो कहेंगे, जी मेरी विचारधारा हिंदुत है, हम हिंदुरास्ट बनाना चाहते हैं, और हमारा एक बहुती बढ़ा संगठन है, ऐसी कोई स्थिती दरसल आमादी पार्टी के साथ है नहीं, तो अब सवाल यह उठता है कि आखिरों आमादी पी विचारधारा बदल सकती है, जो आमादी पार्टी एक जमाने में मुस्लिम तबके को अपने साथ लाने के लिए इनकी बात किया करती थी, उनके रोजा इफ्तार में शरकत करती थी, मुस्लिम नेताओं के साथ खड़े होने की कोशिश करती थी, उनके साथ फोटो को बह ईनकी राए नहीं है, बिलकिस बानों पर उनकी कोई राए नहीं है, और जो दंगा दिल्ली के अंदर हुआ, वहाँ पर उनकी पार्टी के तरब कोई ऐसे कारिकर्म नहीं कियेगे, जिसका आधार पर कहा जाए कि दरसल उन्हों रेहबिलिटेशन के लिए कोई गंभिर प्र यह पिर Republican Party से कूछ यह भी कहीं कि हम तो तो कटर देशबक्त हैं तो कटर इमांदार हैं और कोई पार्टी नहीं कहती नहीं कहती है धर्म जाती कि आधार पर वोट देती है या उनका उनका polarization करती है भारती अंता पार्टी भी कहें कि हो कटर देशबक्त हैं और कटर में उनका यकीन है तो ये जो ये जो बात कहने के कोशिश की गई है दरसल वो ये ये सिर्फ एक हम कह सकें कि जुम्ले से जादा इसको तरजी नहीं दी जानी चाहिए और नहीं इसका कोई जादा आर्थ निकालना चाहिए झालना चाहिए